आज india में realme ने ऑफिशियली अपनी नई smartwatch लॉन्च कर दी है, जिसका नाम है Realme Watch S100। Features आपको अच्छे खासे ऑफर कर रही है और प्राइस की काफ़ी कम रखी गई। बस बेसिकली आप बोल सकते हो कि realme की एक एंट्री लेवल की smartwatch है जो अच्छे फीचर्स आपको ऑफर करेगी। तो इस वीडियो में मैं आपको Realme Watch S100 के Full Specification, इसकी प्राइस के बारे में बताने वाला हूँ, कब ये फर्स्ट टाइम सेल पर जाने वाली है, सब कुछ आपको पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा आप जरूर देखिएगा। सबसे पहले बात करें अगर Realme Watch S100 के हम डिज़ाइन और इसकी बिल्ड को लेके, तो काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पर लुक्स में देखने में लग जाती है। इसमें आपको स्क्वायर फ्रेम देखने को मिलता है, metal build. Right hand side में एक फिजिकल की मिलती है जिससे आप मेनू वगैरह ओपन कर पाओगे। सिलिकॉन का स्ट्रैप दिया गया है, आप थर्ड पार्टी स्ट्रैप भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो जो यहाँ पर फिनिशिंग वगैरह है वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो लुक्स और डिज़ाइन के मामले में काफ़ी बढ़िया Realme Watch S100 आपको लगेगी। और वहीं पर display की अगर बात कर लें तो इस वाले smartwatch में 1.69 इंचेस के आपको स्क्वायर कलरफुल display देखने को मिल जाती है, जिसका स्क्रीन रेजोल्यूशन है two four zero into two eight zero pixels का, 530 निट्स की आपको ब्राइटनेस देखने को मिलती है। तो बेसिकली आउटडोर आपको विजिबिलिटी का ज़्यादा इशू नहीं आएगा, काफ़ी ब्राइट display इसकी होने वाली है। तो आउटडोर भी आपको सब कुछ काफ़ी क्लियर दिखने वाला है। इसमें 110, 110 से भी ज़्यादा आपको क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस देखने को मिल जाती हैं, जिन्हें आप कस्टमाइज कर सकते हो, अपनी इमेज को भी एज अ वॉच फेस आप यूज़ कर सकते हो। तो display साइड से आपको कोई दिक्कत इसमें देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि बजट फ्रेंडली smartwatch है तो ज़्यादा कुछ आप इससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन जिस प्राइस में लॉन्च किया गया है उस प्राइस के हिसाब से काफ़ी बढ़िया display आपको इस वाले smartwatch में ऑफर की जा रही है। और अगर बैटरी बैकअप की बात कर लें तो वैसे कंपनी इसमें 12 डेज़ का बैटरी बैकअप क्लेम करती है, लेकिन अगर आप इसको हैवी यूज़ करोगे तो उस केस में आपको 5 टू 7 डेज़ का बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। अब डिपेंड करेगा आप कितना ज़्यादा यूज़ करते हो। तो बैटरी बैकअप साइड से भी देखो तो ठीक ठाक बैटरी बैकअप आपको इस वाले smartwatch में ऑफर किया जा रहा है। और वहीं पर वर्कआउट्स मोड की बात कर लें तो यहाँ पर थोड़ी सी कमी आपको देखने को मिल जाएगी। Realme Watch S100 में बिल्ट इन 24 स्पोर्ट्स मोड हैं, सिर्फ 24 हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन हाँ, जो भी वर्कआउट्स मोड आपको मिलेंगे वो आपके यूज़ के होंगे, बेसिकली आप उनको जनरली यूज़ करोगे वो सारे मिल जाएंगे। लेकिन जिन लोगों को ज़्यादा वर्कआउट्स मोड चाहिए उनके लिए कहीं ना कहीं ये smartwatch नहीं होने वाली है। और इसमें आपको बिल्ट इन gps नहीं मिलेगा, तो बेसिकली आपको gps डेटा नहीं मिलेगा। लेकिन जो भी वर्कआउट्स मोड आप करोगे उनकी एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी। फिटनेस फीचर्स की बात कर लें तो Realme Watch S100 में आपको सभी तरह के फिटनेस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो गया, SpO2, calorie burn, step count, sleep tracking, skin temperature monitoring, इस तरह के आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे और अच्छी एक्यूरेसी भी आपको फिटनेस से रिलेटेड इस वाले smartwatch में देखने को मिल जाएगी। वैसे यहाँ पर एक कमी और आपको देखने को मिल जाएगी सेफ्टी पर्पस से। इस वाले smartwatch में IP68 की रेटिंग मिलती है, जो कहीं ना कहीं बहुत सही नहीं है। बेसिकली आपको इसको पानी वगैरह से दूर रखना होगा। एटलीस्ट इसमें 5 ATM का सर्टिफिकेशन मिलना चाहिए, क्योंकि जनरली जो smartwatch इस प्राइस में आती है उसमें 5 ATM या फिर 3 ATM का सर्टिफिकेशन होता है, जबकि इसमें 68 की रेटिंग ही सिर्फ आपको मिलेगी। नोटिफिकेशन अलर्ट्स की अगर बात करें तो Realme Watch S100 में आपको सभी तरह का नोटिफिकेशन अलर्ट मिलेगा जो आपके फ़ोन पर आता है, चाहे कॉल, मैसेज, ईमेल, आपके सोशल मीडिया ऐप का नोटिफिकेशन, और नोटिफिकेशन को आप कस्टमाइज़ भी कर पाओगे आपकी जो नीड है उसके हिसाब से। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में realme ने आज इंडिया में realme Watch S100 को ऑफिशियली लॉन्च कर दिया। अगर प्राइस की बात कर लें तो इसको लॉन्च किया गया है 2499 मतलब पच्चीस सौ रुपये में, लेकिन जब यह फर्स्ट टाइम सेल पर जाएगी तो इसकी इंट्रोडक्टरी जो प्राइस है वन ट्रिपल नाइन मतलब दो हज़ार में मिल जाएगी। और ये फर्स्ट टाइम सेल पर जा रही है चौदह मार्च को दोपहर बारह बजे फ्लिपकार्ट पे। तो अगर आप भी इसको बाय करना चाहें तो आप फर्स्ट सेल में बाय करिए, आपकी 500 की सेविंग होगी। और अगर आप प्राइस के हिसाब से देखो तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको इस वाले smartwatch में realme दे रही है। बाकी आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस वाले smartwatch को लेके आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए कुछ इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।